मुंबई राशी राजमार्क पर चलते कंटेनर के दर्वासे का ताला थोड़कर बदमाश 19 लाख रुपई से अधिक के मोबाइल ले उड़े वारदात के बाद कंटेनर चालक रिपोर्ट दर्श कराने के लिए परिशान होता रहा काफी मशकत के बाद वारदात के 18 दिन बाद लाल घाठी थाना पुलिस ने अग्याद चोरों के खिलाफ केस दर्श किया है आपको बता दे कि शाजा पुर्जले से गुजरे हाईवे पर पदमाशो का अतंक है यहाँ चोर आए दिन चलते वाहनों से माल चोरी की वारदात को अंजाम देते हैं बदमाशो के होसले अतने बुलंद हैं कि वो दिन में भी वारदात करते हैं बाबजूत पुलिस उन्हें नहीं पकड़ पाती कंटेनर से चोरी उस वक्त की गई जब कंटेनर से 10 सितंबर को कोरियर का सामान इंदोर से गौलियर ले जाया जा रहा था ड्राइवर को रात करीबं दो बजे बाइपास, पतोली जोड, एबी रोड, शाजापुर में कंटेनर के पीछे का दर्वाजा खुले होने की जानकरी लगी उधर कर देखा तो कंटेनर का पीछे का गेंट खुला था कंटेनर में रखे मोबाइल के दो बोरे गायब थे इन बोरो में करीब 170 मोबाइल थे ड्राइवर द्वारा उपलब्द कराये गए बिलो के अनुसार चोरी किये गए मोबाइल की कीमत 19 लाख रुपई से अधिक है मामले में लाल घाठी ताना पुलिस चोरो और माल की तलाश कर रही है तो यह वो तस्वीर है जिस कंटेनर में जिस ट्रक में चोरी हुई है आप देख सकते हैं पीछे से गेट खोल कर चोर लगभग 19 लाख रुपई के मोबाइल चोरी करके भाग गया अब इस पूरे मामले को लेकर पुलिस चार्च कर रही है तलाश कर रही है तो हाइवेपर दिन में भी जस तरह से सफारदात को अंजाम चोरों ने दिया है